आतंक और हिंसा का माहोल बनाने वालों को उनके उप्यलाने वालों को भाय का बातार पड़ा करने वालों को नेश्ट दाबूत करदा सरकार की नीती, सरकार की रन नीती और उसमें हमारी पस्ता साफ है हमें कोई हीच की चाट नहीं है, हमारे साइनिकों ने, हमारे सुरक्षा बलों ने, सुरक्षा एजन्सियों ने बहुत प्रसंस नहीं काम किया है संक्रट की घड़ी में भी देश को शांती देने के लिए, ये उनिफॉर्म में खड़े हुए सब लोगों ने, अपनी जीवन की अपनी आज आहुत करके, हमारी कल को रोशन करने के लिए जीवन खपाया है मैं उन सबको सलिट करता हूँ, मैं उनको नमन करता हूँ, लेकिन समय रहते, रिफॉर्म की भी बहुत आवशक्ता होती है आपने देखा होगा हमारे देश में साइन्य व्यवस्ता साइन्य सक्ति साइन्य संसाधन उसके रिफॉम पर लंबे अर्शे से चर्चा चल दीए अनेक सरकारों ने इसकी चर्चा की है अनेक कमिशन बैठे हैं अनेक रिपोर्ट आए हैं और सारे रिपोर्ट करीब करीब एकी स्वर को उजागर करते रहे हैं 19-20 का फर्क है ज्यादा फर्क नहीं है लेकिन इन बातों को लगातार कहा गया है हमारी तीनों जल खल नब उनके बीच कोडिनेशन तो है हम गर्व कर सके ऐसी हमारी सेना की विवस्ताइं है किसी भी हिंदुस्तानी को गर्व हो ऐसा हो भी अप दुनिकता के लिए भी प्रयास करते हैं लेकिन आज जैसे दुनिया बदल रही है आज युद्ध के दाइरे बदल रहे हैं रूप रंग बदल रहे हैं आज जिस प्रकार से टेक्नलोजी ड्रिवन व्यवस्ताइं बन रही है तब भारत को भी तुक्रों में सोचने से नहीं चलेगा हमारी पूरी सेञ्य सक्री को एक मुस्त्हो करके एक साथ आगे बढ़ने की दिशा में काम करना होगा जल फल नब में से एक आगे रहें दूसरा दो कदम पीछे रहें तीसरा तीन कदम पीछे रहें तो नहीं चल सकता तीनों एक साथ एक ही उंचाई पर आगे बढ़े कोडिशन अच्छा हो सामान निमानमी के आसा पाक्षाओं के अनूकुर हो विश्व में बदलते हुए युद्ध के और सुरक्षा के माहोल के अनुरूप हो इन बातों को ध्यान के रखते हुए आज मैं लाल के लिए से एक महत्वपून निर्णे की गोश्णा करना चाहता हूँ इस विशे के जो जानकार है वो बहुत लंबे अर्शे से इसकी मांग करते रहे हैं आज हमने निर्णे किया है कि अब हम Chief of Defence Staff CDS इसकी ववस्ता करेंगे और इस पच्च के गठन के बाद तीनों सेनाओं के सिर्शस्तुसर पर एक प्रभावी इंडेत कुट्व मिलेगा हिंदुस्तान के सामरिक दुनिया की गतिम है ये CDS एक बहुत अहम और रिफॉम करने का जो हमारा सपना है उसके लिए बल देने वाला काम है